MAHABHARAT में अगर आप देखें, जैसे मान लीजिए कि युधिष्ठिर गए भीष्म के पास, या जब वनवास में हैं पांडव, तो वो ऋषियों से पूछते हैं युधिष्ठिर कि क्या मेरे जैसा निरपराध वनवास पहले भी किसी ने झेला है? मैंने तो ऐसा कुछ नहीं किया था कि मुझे वनवास झेलना पड़े, क्या किसी ने झेला है? तुरंत ऋषि उत्तर देते हैं कि इतिहास में इसका एक उदाहरण है, और रामकथा आरंभ हो जाती है। जब युधिष्ठिर द्रौपदी पर किसी बात पर कुपित हैं और ऋषियों से कहते हैं कि ये ऐसी बातें करती है, तो फिर वो उदाहरण आता है कि इतिहास में एक ऐसा उदाहरण है, और वहां सावित्री की कथा आरंभ हो जाती है। और मार्के की बात यह है कि ऋषि अंत में कहते हैं कि द्रौपदी का सम्मान करो, क्योंकि अंततः यही तुम्हें तुम्हारे संकटों से उस तरह उबारेगी जैसा सत्यवान को मृत्यु के संकट से सावित्री ने उबारा था। MAHABHARAT में आने वाली हर कथा किसी ना किसी मॉरल और फिलोसफिकल क्वेश्चन के दृष्टांत के रूप में आती है। वो दृष्टांत है, घटनाएं महत्वपूर्ण हैं, लेकिन घटनाएं क्यों बताई जा रही हैं वो ज्यादा महत्वपूर्ण। वो लोक यात्रा विधान की दृष्टि से घटनाएं बताई जा रही हैं। स्वयं MAHABHARAT अपने आप में एक दृष्टांत है, सच पूछें तो। दृष्टांत इस अर्थ में है कि ऋषि प्रतीच के पुत्र हैं रुरु, उनकी पत्नी का नाम है प्रमदवरा। और प्रमदवरा को एक सांप डस लेता है, वो मर जाती है। और रुरु संभवतः हिंदू माइथोलॉजी में अकेला उदाहरण है जो कहते हैं कि मेरी पत्नी मुझे वापस चाहिए, युद्ध, युद्ध करने पर उतारू हो जाते हैं देवताओं से, मैं बर्दाश्त नहीं करूंगा इस मृत्यु को। तो देवता उनको ऑफर देते हैं कि अगर आप अपनी निर्धारित आयु का आधा हिस्सा प्रमदवरा को दे दें, यानी अगर आप सौ साल जीने वाले हैं और इस बात के लिए राजी हो जाएं कि आप पचास साल की उम्र में मर जाएंगे, तो प्रमदवरा जीवित हो जाएगी। रुरु अपनी जिंदगी का आधा देकर के प्रमदवरा को जीवित कर देते हैं। लेकिन उसके बाद रुरु के मन में घोर प्रतिहिंसा और क्रोध उत्पन्न हो जाता है और वो डंडा उठा के निकल पड़ते हैं हर सांप को मारने के लिए। जहां भी उन्हें सांप दिखता है मार देते हैं। अब आप चाहें तो इसमें आजकल का भी कुछ पढ़ सकते हैं कि किसी एक व्यक्ति की गलती को आप पूरी की पूरी कल्चरल और कम्युनिटी आइडेंटिटी पर आरोपित कर देते हैं। एक हत्यारे के आधार पर आप सारे समाज को हत्यारा कह देते हैं, एक बलात्कारी के आधार पर आप सारे समाज को बलात्कारी कह देते हैं। रुरु कुछ कुछ वैसी ही हरकत कर रहे हैं। एक सांप ने उनकी पत्नी को सताया है, वो सारे सांपों को मारने डंडा लेकर निकल पड़े। इसी क्रम में एक विषहीन सांप डुंडुभ, जिसमें विष होता ही नहीं है, उसे भी मारने पर उतारू हुए हैं, तो वो कहता है कि मैं तो वैसे भी हार्मलेस हूं भाई, मुझे क्यों मार रहे हो। रुरु नहीं मानते और मार देते हैं। तब मालूम पड़ता है कि वो तो असल में एक गंधर्व था जो सर्प बन गया और रुरु के मारने से उसका उद्धार हो गया। और तब वो कहता है, और मैं वो श्लोक पढ़ना चाहूंगा और फिर से इस निवेदन के साथ कि श्लोक के उत्तरार्ध में धर्म हिंसा तथैव चा कहाँ है, ये कृपा करके मुझे इस प्रोग्राम के आयोजक, संयोजक जो भी हैं, स्पॉन्सर वो बता दें, और अन्यथा कम से कम MAHABHARAT के नाम से दुष्प्रचार बंद कर दें। रुरु से वो डुंडुभ कहता है, अहिंसा परमो धर्मा सर्व प्राण भृताम स्मृत तस्मात् प्राण भृता सर्वान हिंस्यात ब्राह्मण किचित। अहिंसा सबसे बड़ा धर्म है, सभी प्राणियों को इस बात का स्मरण रखना चाहिए, खास करके तुम ब्राह्मण हो, तुम्हें तो कभी भी हिंसा का सहारा नहीं लेना चाहिए। रुरु कहते हैं ये क्या बात कही आपने, अहिंसा परमो धर्म है, इसका क्या मतलब हुआ? तो वो कहते हैं कि जाओ अपने पिता प्रमति से पूछो, वो बताएंगे। तो आते हैं प्रमति के पास कि भाई मुझे ऐसा ऐसा उसने कहा है और कहा है कि इस बात की व्याख्या ये करेंगे। प्रमति उन्हें MAHABHARAT का पूरा आख्यान सुनाते हैं कि क्यों अहिंसा परमो धर्म है, क्यों अहिंसा सबसे बड़ा धर्म है। MAHABHARAT के अंत में एक अद्भुत प्रसंग है, युद्ध हो चुका है, युधिष्ठिर भी सेटल हो चुके हैं, उनका चित्त शांत हो चुका है और अब कृष्ण द्वारका जाने की तैयारी कर रहे हैं। तो अर्जुन कहते हैं कृष्ण से कि जो गीता आपने मुझे वहां युद्ध के मैदान में सुनाई थी वो मैं भूल गया हूं, उसे दोहरा दीजिए। तो कृष्ण अर्जुन को कस के डांट लगाते हैं, कहते हैं तुम बहुत मूर्ख हो, तुमने उसे याद नहीं रखा, और इस बात को ध्यान में रखो कि वो एक मोमेंट था, वो एक पल था, उसे जस का तस मैं खुद भी अब पुनर्सृजित नहीं कर सकता। पुनः हम लोग एक साहित्य समारोह में बैठे हुए हैं, हम सब अपने अनुभव से जानते हैं, लेखक अपने अनुभव से जानते हैं कि रचना का मोमेंट एक ऐसा मिस्टिक सा मोमेंट होता है, एक मिस्टीरियस सा मोमेंट होता है कि अपना लिखा पढ़ते समय कई बार लगता है कि अरे ये मैंने लिखा है, और जस का तस उसे रिप्रोड्यूस करना संभव नहीं होता। तो कृष्ण कहते हैं कि अब वो संभव नहीं है। तो अर्जुन अनुनय विनय करते हैं, कृष्ण कहते हैं चलो मैं सुनाता हूं तुम्हें कुछ कुछ थोड़ा बहुत उसका। तो वो जो उपदेश कृष्ण अंत में देते हैं उसे कहते हैं अनुगीता, यानी लेटर गीता, गीता बाद में जो आई अनुगीता। और उस अनुगीता में एक प्रसंग आता है, ब्रह्मा कहते हैं किसी पात्र से उस अनुगीता के भीतर, अब ये ब्रह्मा का कथन है कृष्ण द्वारा सुनाई जा रही अनुगीता के भीतर, और ये MAHABHARAT के एकदम अंत में आ रहा है, माइंड इट। और ये कथन है, अहिंसा परमो धर्मा हिंसा चा अधर्म लक्षणा। सबसे बड़ा धर्म अहिंसा है, अधर्म का लक्षण है हिंसा। ठीक उस तरह जैसे देवताओं की पहचान प्रकाश से होती है, मनुष्यों की पहचान कर्म से होती है और अधर्म की पहचान हिंसा से होती है। DHARM SANKAT की जब मैं बात करता हूं दीपा जी, तो मेरे दिमाग में जो जिज्ञासा है, जो जिससे मैं जूझ रहा हूं और उसके जो भी नतीजे निकलेंगे वो अगले चार पांच महीनों में आपके सामने होंगे, कि ये सब है आपके सामने और इसके साथ ये पूरा ग्रंथ, इसका जो फोकस है, जो कोर है, वो भाइयों के बीच में होने वाला युद्ध है। गीता है जिसमें कृष्ण अर्जुन से कहते हैं कि इस समय जो तुम्हें विषाद हो रहा है वो प्रामाणिक नहीं है, क्योंकि वैसे तुम योद्धा हो, तुम्हें किसी को मारने से कोई फर्क नहीं पड़ता। इस समय तुम्हें यह लग रहा है कि तुम अपनों को मारोगे, इसलिए तुम्हें विषाद हो रहा है। तो वहां वो एक अलग तरह का लेवल है डिस्कोर्स का, मल्टीपल लेवल्स ऑफ डिस्कोर्स है MAHABHARAT में। लेकिन ये महत्वपूर्ण है कि आरंभ होता है अहिंसा परमो धर्मा से, समापन होता है अहिंसा परमो धर्मा से। ऐसा क्यों है? DHARMSANKAT की जहां तक बात है तो आप देखें कि MAHABHARAT में, गीता में भी आप देखें, अगर गीता का अंतिम अध्याय आप याद करें, कृष्ण कहते हैं अर्जुन से कि मैंने तुम्हें सब बता दिया, कर्मयोग बता दिया, भक्ति योग बता दिया, ज्ञान योग बता दिया, फलां बता दिया, ढिका बता दिया, अब तुम्हारी जो इच्छा हो वो करो, यथा इच्छसी तथा कुरु। फिलोसॉफिकली इस बात को समझें दोस्तों, you can not evade your moral responsibility as an agent. एक मनुष्य के तौर पर आप ये कहकर नहीं बच सकते कि मुझे फलाने ने कहा था इसलिए मैंने हत्या कर दी, मुझे फलाने ने कहा था इसलिए भड़कावे में आके मैंने आग लगा दी। सारा कुछ कहने के बाद अर्जुन ये कहने की स्थिति में नहीं रह सकते कि आपने कहा था इसलिए मैंने ऐसा कर दिया, क्योंकि अंत में उनसे स्पष्ट कह दिया जाता है कि अब जो तुम्हें सूझे सो करो, you have to take the decision. MAHABHARAT इस लिहाज से अद्भुत काव्य है कि वो मॉरल एजेंसी को, व्यक्ति की मॉरल एजेंसी को इतना फोर्सफुली अंडरलाइन करता है कि एक लेवल पर इसके बारे में सोचकर रूह कांप जाती है। DHARMSANKAT के क्षण में आप क्या करेंगे वो अंततः आपको तय करना है। गाइडेंस मिल जाएगी क्योंकि इतिहास में ऐसे और उदाहरण हैं, लेकिन अंततः आपको तय करना है। द्रौपदी का जब अपमान करने के लिए उसे राज्यसभा में खींचकर ला-, लाया जाता है, रजस्वला द्रौपदी को, तो द्रौपदी का केंद्रीय सवाल वही है कि क्या ये धर्म संगत व्यवहार हो रहा है यहाँ? क्या मैं धर्म जिता हूं? मेरे साथ जो कुछ हो रहा है क्या वो धर्म सम्मत है? और उसी प्रसंग में एक अत्यंत मार्मिक श्लोक है वहां कि जिस सभा में वृद्ध ना हो वो सभा सभा कहलाने लायक नहीं है, और जो वृद्ध धर्म की बात ना करें वो वृद्ध वृद्ध कहलाने लायक नहीं है। जाहिर है कि चोट भीष्म और द्रोण और तमाम बुजुर्गों पर है। और जो धर्म सत्य पर आधारित ना हो वो धर्म धर्म नहीं है, और जिस सत्य में छल की मिलावट हो वो सत्य सत्य नहीं है। ये द्रौपदी का कथन है। कुछ पांडुलिपियों में, कुछ पाठ परंपराओं में ये धृतराष्ट्र से विदुर कहते हैं, विदुर नीति का कथन है, लेकिन है ये MAHABHARAT में। तो ऐसी स्थिति में और अंत में इस सब के बाद आप कल्पना कीजिए, यहाँ तमाम लेखक लोग बैठे हैं और पाठक भी लेखक ही हैं एक तरह से। अभी अकथ कहानी प्रेम की की चर्चा हुई, वो किताब जब मैंने लिख ली और उस पर चर्चा हुई, कुछ लोगों ने बहुत निंदा की, कुछ ने प्रशंसा की, मुझे बड़ा आनंद आया, भाई मेरी मेरी मेहनत सफल हुई, आनंद आ गया। अभी तक चर्चा है उस किताब की, आनंद आ गया। नाकोवस नाम का उपन्यास छपा, बहुत चर्चा हो गई, आनंद आ गया, सफल हुआ। और ना भी चर्चा हो तो मैंने एक पुस्तक लिख ली अपने मन की, मुझे आनंद की अनुभूति, एक सब, एक एक कृतकृत्यता की अनुभूति होती है कि मैंने कुछ किया। आप जानते हैं MAHABHARAT के एकदम अंत में व्यास क्या कहते हैं? व्यास से क्या कहलाती है ये महान परंपरा जिसके आज तरह तरह के दुरुपयोग हो रहे हैं। MAHABHARAT के अंत में चार श्लोक हैं जिन्हें भारत सावित्री कहा जाता है और उन्हें एक तरह से MAHABHARAT का एथिकल सार कहा जाता है परंपरा से। और उसमें जो श्लोक हैं, मैं दो श्लोक उसमें से आपके सामने पढ़ना चाहता हूं। श्लोक छोड़िए, मैं उसका भाव पढ़ देता हूं। काम के कारण, यानी कामनाओं के कारण, भय के कारण, लोभ के कारण कभी धर्म को नहीं छोड़ना चाहिए। और ये कहने की जरूरत नहीं होनी चाहिए यहाँ कि यहाँ धर्म का अर्थ हिंदू, इस्लाम, ईसाइयत, वैष्णव या शैव या शाक्त नहीं है। यहाँ धर्म का अर्थ है मानवीय मूल्य, human values, universal human values. धर्म का अर्थ कोई आस्था पद्धति नहीं है, ये समझ लेना चाहिए। तो किसी भी स्थिति में बेसिक ह्यूमन वैल्यूज को नहीं छोड़ना चाहिए। व्यास कहते हैं कि मैं हाथ उठाकर कह रहा हूं, दोनों बाहें उठाकर कह रहा हूं कि धर्म को साधो, अर्थ, काम और मोक्ष सब अपने आप सध जाएंगे, लेकिन कोई मेरी सुनता नहीं। ना कश्चिद शृणोति में, नोबडी लिसन्स टू मी। ये MAHABHARAT जैसी रचना का रचनाकार कह रहा है। ये फ्रस्ट्रेशन, ये एक, एक तरह का कंफ्यूजन, एक तरह का डिप्रेशन कि मेरे कहने का कोई असर पड़ा नहीं, कोई मेरी सुनता नहीं है। MAHABHARAT का रचनाकार जो आरंभ कर रहा है अहिंसा परमो धर्मा, बीच में दस जगह ये बात आ रही है। उसी प्रसंग में जो हम बात कर रहे थे नर और नारायण की, मैं कल अपने मित्र दिनेश से बात कर रहा था। संस्कृत में ब्रह्म का एक अर्थ सत्य भी होता है, वैसी जैसे अरेबिक ट्रेडिशन में हक का एक अर्थ भगवान या अल्लाह होता है और एक अर्थ सत्य होता है और अधिकार होता है। तो शांति पर्व में भीष्म युधिष्ठिर से कहते हैं कि मैं तुम्हें सबसे बड़ा ब्रह्म बताता हूं, परम ब्रह्म मैं तुमसे कहने जा रहा हूं। परम ब्रह्म का अर्थ है सबसे बड़ा सत्य, द अल्टीमेट ट्रूथ। और क्या है वो अल्टीमेट ट्रूथ? ना ही मानुषा श्रेष्ठतरम किंचितम, मनुष्य से श्रेष्ठ कुछ नहीं।
आपके जो भी मूल्य हैं, आपके जो भी सिद्धांत हैं, आपकी जो भी आइडियोलॉजीज हैं, उनकी पहचान यह है कि वो मनुष्य के पक्ष में है या उसके विपक्ष में है। मानुषा श्रेष्ठतरम कुछ नहीं। ये सब कहने के बाद महाकवि व्यास ये कहने पर विवश हैं कि मेरी कोई सुनता नहीं। मैं जिस बात से जूझना चाहता हूँ अपनी किताब में, जूझ ही रहा हूँ पिछले 25 साल से, अब तो रखे हुए नोट्स को व्यवस्थित करना है। पाँच महीने में किताब नहीं लिखी जाती, किताब के केवल नोट्स व्यवस्थित किए जाते हैं पाँच महीने में। उनको मैं रखना चाहता हूँ। मेरी जिज्ञासाएँ ये हैं कि क्या है MAHABHARAT का तात्पर्य। संस्कृत काव्य शास्त्र में बहस इस पर चलती रही है कि MAHABHARAT काव्य है या शास्त्र है। ध्वन्यालोक लोचन में उसका समाधान किया गया कि शास्त्र भी है और काव्य भी है। शास्त्र जो है वो लोक यात्रा विधान का है, जो अभी मैं हमने व्यास के शब्दों में सुना, और काव्य ये स्वांत रस का है, इसकी परिणति स्वांत में है, श्रृंगार या वीर का ये काव्य नहीं है। इसलिए जो लोग MAHABHARAT को युद्ध के महिमा मंडन का काव्य मानते हैं, वो अगर MAHABHARAT दोबारा ध्यान से पढ़ें या उसको समझने की कोशिश करें, चलिए एक लाख श्लोक पढ़ना मुश्किल है, तो कोई भी अच्छा ग्रंथ उठा के सार संक्षेप के रूप में, अब मुझे पता नहीं, मुझे दो ही किताबों के नाम याद हैं, और भी ऐसी किताबें लिखी गई होंगी, मैं आमतौर से पढ़ नहीं पाता ऐसी किताबें तो मैं कह नहीं सकता, लेकिन ऐसी किताबें उपलब्ध हैं जिनमें MAHABHARAT का सार दिया गया है, लेकिन उस तरह नहीं जैसे आज दिया गया। हिंसा धर्म तथैव चा कहीं नहीं है MAHABHARAT में, मैं रिपीट कर रहा हूं, दावे से कह रहा हूं, कहीं नहीं है
सर। मैं इसमें आपको एक मिनट रोकना चाहती हूँ कि जैसा अभी आपने कहा अहिंसा परमो धर्म, MAHABHARAT में जी बिल्कुल वही, लेकिन MAHABHARAT में इतनी हिंसा है
हिंसा। हाँ, मैंने नहीं कहा, MAHABHARAT ने कहा। हाँ,
और इस तरीके की हिंसा है कि भगवान श्री कृष्ण ने कूटनीति का नरोवा कुंजोवा करके अश्वत्थामा की, तो धर्म का कॉन्सेप्ट क्या है MAHABHARAT में?
मैं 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 बिल्कुल बिल्कुल एग्जैक्टली, यही तो DHARM AUR DHARMSANKAT का सवाल है। युधिष्ठिर धर्मराज हैं, कहते हैं कि उनके रथ का पहिया छह इंच ऊपर रहता है जमीन से। ये अर्ध सत्य बोलने के बाद पहिया नीचे चला जाता है। कृष्ण परम ब्रह्म है, सोलह कला के अवतार हैं, लेकिन गांधारी का आरोप है और गांधारी का श्राप है, और उसके बाद आप देख लें क्या होता है यदुकुल में, किस तरह यदुकुल का विनाश होता है, कोई कुछ नहीं रोक पाता। अंत में एक बात कहना चाहता हूं दीपा जी, राल्फ हॉसूथ एक नाटककार थे जर्मनी के। इसके पीछे प्रसंग यह है कि दूसरे महायुद्ध में रोमन कैथोलिक चर्च की भूमिका संदिग्ध मानी गई थी। ये माना गया था कि रोमन कैथोलिक चर्च नाज़ी और फांसी टेंडेंसीज का समर्थन कर रहा है जर्मनी और इटली में।
तो इस चीज़ को लेकर के उन्होंने वो नाटक लिखा है और उसका शीर्षक है द डेप्यूटी. द डेप्यूटी का भाव उसका समझने की ज़रूरत है। रोमन कैथोलिक मान्यता के अनुसार चर्च और चर्च का अधिष्ठाता यानी पोप इस पृथ्वी पर भगवान का डेप्यूटी है, उसका प्रतिनिधि है। तो डेप्यूटी, उसका एक वाक्य, बाकी नाटक को आप छोड़ दीजिए, उसका एक वाक्य मैं कभी नहीं भूल सकता, और वो वाक्य है, even God does not stand above history, even God does not stand above history. So MAHABHARAT में even Krishna could not escape the karma. जो बात उन्होंने अर्जुन से कही थी कि यथा इच्छसि तथा कुरु, तो वो तो कृष्ण से तो कोई कहने वाला नहीं था, वो तो जो चाह रहे थे कर रहे थे। गांधारी का आरोप है, कृष्ण उसका जवाब भी देते हैं, लेकिन फिर भी कहीं उस आरोप में शायद कुछ दम है। MAHABHARAT एक ओपन एंडेड टेक्स्ट है। MAHABHARAT आपको मजबूर करता है, प्रेरित करता है कि आप वो लॉलीपॉप की तरह मॉरल लेसन लेके नहीं जा सकते। आपको एक्सरसाइज करनी पड़ेगी, आपको अपने विवेक का प्रयोग करना पड़ेगा, और आपका विवेक MAHABHARAT काल का विवेक नहीं हो सकता। इसलिए मैंने कहा कि इक्कीसवीं सदी में, आज मैं इक्कीसवीं सदी में बैठा हुआ हूं, इस बात को बहुत रोजमर्रा के व्यवहार की चीजें इनको हमें समझना चाहिए। कई मायनों में हर अगली पीढ़ी पिछली पीढ़ी से अधिक स्मार्ट होती है, ये सच्चाई है। कहने में अटपटी लग सकती है, बात बुरी लग सकती है, खास करके मेरी उम्र के लोगों को बुरी लग सकती है, लेकिन है सच। अभी मेरी उम्र के किसी व्यक्ति का मोबाइल फ़ोन ख़राब हो जाए तो सिवाय इसके कोई चारा नहीं बचेगा कि मैं दिनेश के फ़ोन से घर फ़ोन करूं और पुत्रवर से पूछूं कि भैया इसका कैसे इलाज करें। इसके अलावा कोई चारा नहीं है। मुझे आज तक याद है कि जब मैं पहली बार जे एन यू पहुंचा और लिफ्ट में चढ़ा, मित्रों में मजाक नहीं कर रहा हूं, मैं अभी भी लिफ्ट में यूं चौड़े करके चढ़ता हूं, मुझे विश्वास नहीं है कि लिफ्ट के दरवाजे मुझे कुचल नहीं देंगे। I am not comfortable in lift, क्योंकि मैं लिफ्ट में पहली बार बाईस साल की उम्र में चढ़ा हूं। जो बच्चा दो साल की उम्र से लिफ्ट में यात्रा कर रहा है वो लिफ्ट के साथ बहुत अलग लेवल का उसका कंफर्ट होगा मेरी तुलना में। हर अगली पीढ़ी पिछली पीढ़ी से कुछ ज़्यादा जानती है, उसको वो सब संचय में प्राप्त है। हजारी प्रसाद द्विवेदी की कबीर लिखी जाने के पहले जो लोग कबीर को पढ़ रहे थे उन्हें हजारी प्रसाद द्विवेदी की कबीर नाम की किताब प्राप्त नहीं थी, मुझे थी। तो इसी तरह MAHABHARAT चौथी सदी की रचना आप इक्कीसवीं सदी में पढ़ रहे हैं तो चौथी सदी में वापस लौटकर मत पढ़िए कृपा करके, और ना MAHABHARAT में एटम बम और टेलीविजन खोजने के लिए पढ़िए। वो संजय की दिव्य दृष्टि को टेलीविजन मानने से अधिक मुक्ता कुछ हो नहीं सकती। ये सब खोजने की जरूरत नहीं है।
पिछले सत्रह सदियों का मानवीय विवेक जो दुनिया भर के ही साझी विरासत है, उसका जो कुछ अंश आपको प्राप्त है, उसके साथ MAHABHARAT पढ़िए। तो उम्मीद है कि MAHABHARAT में जो धर्म की अवधारणा है और जो DHARMSANKAT जिससे MAHABHARAT जूझता है, जिसके कारण व्यास अंततः निराश होकर कहते हैं कि मेरी कोई सुनता वुनता नहीं है, मैं कहता रहा हूं सारी उम्र, सारे ग्रंथ में यही कहता रहा, कच्चे शृणोति में मुझे कोई नहीं सुन रहा। इस दुख के साथ तालमेल बैठाते हुए, इस वेदना के साथ संवेदना स्थापित करते हुए MAHABHARAT पढ़िए। अपनी फैंटेसीज को पूरा करने के लिए MAHABHARAT मत पढ़िए। और इस तरह की हरकतें तो कृपा करके मैं बार बार कहूंगा, बिल्कुल मत कीजिए। हिंसा धर्म तथैव चा, न संस्कृत में कुछ भी जोड़ दीजिए प्राचीन हो जाता है। हमारे एक मित्र ने चुटकुला किया था दो चार साल पहले, नाम नहीं बताऊंगा। उन्होंने एक किताब कुछ कविता जैसी लिख दी और फेसबुक पे लगा दी। अब जनता उसे प्राचीन काव्य मान करके उसकी गुणगान कर रही है। तो उन मित्र ने तीन दिन बाद फेसबुक पे लिखा कि ये कविता अत्यंत प्राचीन है, केवल तीन दिन पहले मैंने लिखी है। तो संस्कृत में लिखा सब कुछ प्राचीन नहीं होता। Thank you very much.
सर, एक, एक प्रश्न, बल्कि मैं दो प्रश्न आपसे और पूछना चाहूँगी, ऑडियंस की तरफ से भी पूछना चाहूँगी अल्मोड़ा के बारे में। अभी आपने शुरुआत ही कही कि पूरे भारत में बहुत सारे स्थल ऐसे हैं जो MAHABHARAT से जुड़े हुए हैं। हमारे उत्तराखंड में, अ, व्यास गुफा है, पांडव खोली है, ये जो जगह है वो ऐतिहासिकता और सत्यता के कितने निकट है?
आप ऐतिहासिकता से इतनी मुग्ध, इतनी मुग्ध और ऑब्सेस्ड क्यों हैं? इतिहास से अधिक महत्वपूर्ण होती है कल्पना। और ये मैं नहीं कह रहा हूँ, आइंस्टाइन ने कहा है और ये सही कहा है। जो आज हमारा वाटर क्लोजेट सिस्टम है उसकी कल्पना भी विंची ने की थी, ड्राइंग बनाई थी उसकी, वो यथार्थ चार सौ साल बाद जाके बना। तो मेरे लिए ये कोई बहुत महत्वपूर्ण नहीं है कि इनकी ऐतिहासिकता क्या है, हो भी सकती है नहीं भी हो सकती। मेरे लिए महत्वपूर्ण यह है, मैं इसको इस तरह देखता हूं कि बद्रीनाथ से अधिक उपयुक्त स्थल कोई हो ही नहीं सकता था जिसके बारे में ये सोचा जाए कि वहां बैठ करके एक व्यक्ति लोक यात्रा निवारण और धर्म अर्थ काम पर और इतिहास पर चिंतन करेगा और कुछ ऐसा प्राप्त करेगा कि कहने को व्याकुल हो उठे और ब्रह्मा से कहे कि अब किससे लिखवाऊं। बद्रीनाथ से बेहतर है कौन सी जगह ऐसी हो सकती थी? मैं तो चालीस बरस पहले बद्रीनाथ गया था अपनी माँ के साथ। उसके बाद ये जब से विकास की चपेट में उत्तराखंड आया है तब से जाने का अवसर नहीं मिला। तब तो बड़ी मुश्किल से सारे संकट उठाते हुए हम पहुंचे थे, उन संकटों का अपना एक आनंद था।
मैं मतलब वहाँ अलकनंदा की जो ध्वनि है और दो पहाड़ों के बीच में जिन्हें नर और नारायण कहते हैं, तो मुझे तो ये नहीं समझ आता कि उससे मतलब व्यास वहाँ रहे या नहीं रहे, आई एम लीस्ट बॉदर्ड, लेकिन ये कल्पना की गई, ये मान्यता बनी कि व्यास ने यहीं रहकर MAHABHARAT कंसीव किया था। बद्रीनाथ से बेहतर जगह कोई भारत भूखंड में तो हो नहीं सकती। मैं इसको इस तरह देखता हूँ। हिमालय, आप जानते हैं कालिदास ने हिमालय की तीन अद्भुत उपमाएं दी। देवताओं की आत्मा है हिमालय, नगाधिराज और पृथ्वी का मानदंड है। ये कालिदास के शब्द। तो जिस पर्वत को भारतीय मनीषा, भारतीय चिंतन परंपरा, देवता आत्मा नगाधिराजो नाम हिमालय पृथ्वी मानदंड, जिससे पृथ्वी का जैसे मानदंड है, पृथ्वी को जिससे नापा जा सकता है, कोई फर्क नहीं पड़ता कि व्यास जी वहां वास्तव में रहे थे या नहीं रहे थे। मैं इसको इसी तरह कहूंगा कि व्यास जी वहां के अलावा और कहीं रह ही नहीं सकते थे। MAHABHARAT की कल्पना वहां के अलावा कहीं और हो ही नहीं सकती थी। युधिष्ठिर सदेह स्वर्ग हिमालय के अलावा कहीं और से जा ही नहीं सकते थे। देवता आत्मा हिमालय से ही वो देवलोक जा सकते थे, और कहीं से जाना संभव ही नहीं था। मेरा मेरा मानना ये है।
सर एक अंतिम प्रश्न, जैसा हाँ सर ये लास्ट सर प्लीज़, ये मैं सबकी तरफ से पूछ रही हूँ। जैसा अभी यहाँ डिवाइन ने जो अपना ऐड दिया था उसमें जो एक श्लोक की असमंजस हुआ उसका जिसका आपने स्पष्टीकरण किया एकदम, मैं आ, सर मैं ये जानना चाहती हूँ कि इतनी मुखरता, ये जो विश्वास आपके अंदर है कि ये ज्ञान से पैदा हुआ है, ये आपके लंबे अध्ययन से पैदा हुआ है कि आप, जैसे मैंने अभी ऐतिहासिक ऐतिहासिकता शब्द का मैंने प्रयोग किया, आपने मुझे तुरंत कहा आप इतनी मुखरता निश्चित रूप से बहुत लंबे अध्ययन और ज्ञान से आती है। मैं जानना चाहती हूँ कि हम सब पढ़ते हैं लेकिन इस तरीके की प्रखरता, इस तरीके का ये विश्वास, मैं खुद मुखर हूँ, मैं सब जानते हैं मुझे, लेकिन फिर भी मैं उतनी मुखर नहीं हूँ कि
देखिए, मैं तो मैं तो मानता नहीं हूँ।
सर एक चीज़ और जोड़ दूं दूसरे अर्थों में, अगर हमें Purshottam Agarwal बनना है तो हमें क्या करना होगा सीधे शब्दों में?
मैं जानता था ये सवाल मुझसे पहले भी पूछा जा चुका है और इसलिए इसका उत्तर जैसा कृष्ण जी ने कहा जस का तस तो नहीं दोहराया जा सकता, लेकिन फिर भी पहली चीज़ तो ये कि मैं तो अब ये चीज़ें नहीं मानता, किसी ज़माने में मानता था, लेकिन मेरी इस मुखरता, प्रखरता, प्रतिभा जो भी कही है, इसका कारण मेरी माँ और पिता के अनुसार उन्हें किसी साधु संत द्वारा बताई गई ये बात थी कि मैं पूर्व जन्म में कोई साधु था। ये सुनकर माता पिता बहुत प्रसन्न हुए थे, लेकिन बहुत दुखी भी हुए थे, क्योंकि जो ज्योतिषी था वो मुंह देखी बात करने वाला ज्योतिषी नहीं था भाई दबे।
वो आजकल टेलीविज़न पर आने वाले जोशियों जैसा जोशी नहीं था, वो गंभीर व्यक्ति था। उसने कहा कि ये सुनकर आप प्रसन्न हो, बहुत अच्छी बात है, पुण्यात्मा आपके घर आई है, क्योंकि इसकी तपस्या अधूरी रह गई थी। लेकिन ऐसे बालक तब तक ही पृथ्वी पर रुकते हैं जब तक उनके पिछले जन्म का आयुमान न पूरा हो। दूसरे शब्दों में उसने एक संकेत कर दिया कि मैं एक अल्पवय बालक होऊंगा। ईश्वर की कृपा है कि मैं अल्पवय बालक होने के बजाय वयोवृद्ध हो चुका हूँ। लेकिन मेरी माँ और पिता बहुत चिंतित थे। फिर उन्होंने तरह तरह के उपाय किए या जो भी किया। तो जब ये किस्सा वो मेरी उपस्थिति में अपने रिश्तेदारों और पड़ोसियों को सुनाते थे तो मैं बहुत मगन होता था, बहुत आनंदित होता था। लेकिन अब जो भी हो, पढ़ने की आदत मुझे पाँच, मैं मुश्किल से छः या सात साल का था तब से पढ़ने लगा था। और ऊँट पटांग चीज़ें दुनिया भर की। मेरी माँ कोई बहुत लिखना तो वो जानती नहीं थी, पढ़ती बहुत थी। तो उसके ही पुस्तकालय से संभवतः सात या आठ साल की उम्र में मैंने प्रेमचंद, वृंदावन लाल वर्मा, चतुरसेन शास्त्री एक तरफ और इब्ने सफ़ी और ओम प्रकाश शर्मा दूसरी तरफ। मैं आज भी जासूसी उपन्यासों का रसिया हूँ, खूब पढ़ता हूँ। सुरेंद्र मोहन पाठक का नवीनतम उपन्यास पढ़ चुका हूँ मैं। तो पढ़ने का ही, पढ़ने के अलावा और कुछ करता नहीं था। जिस उम्र में बच्चों को खेलना कूदना चाहिए, मैं बैठा या तो सोचता रहता था या पढ़ता रहता था, जिसके दुष्परिणाम आप लोग देख रहे हैं। कोई फिजिकल एक्टिविटी नहीं, कुछ नहीं, बस पढ़ रहे हैं या कुछ अपने गुन रहे हैं मन में। सड़क चलते चलते पढ़ता रहता था। और दुनिया भर की चीज़ें कुछ भी, वीर वो गीता प्रेस की पुस्तकें मिल जाएं, कुछ मिल जाए, पढ़ना मेरी चाट थी। तो मेरा कहना यह है, आप मेरे जैसा क्यों बनना चाहती हैं? आप दीपा जैसा बनिए। Realise your own potential. मेरे जैसा बनने की कोशिश में आप एक कार्बन कॉपी बनेंगी, जैसे आजकल कुछ लोग जवाहरलाल नेहरू बनने की कोशिश में कैरिकेचर बने जा रहे हैं। तो वो बनने की क्या जरूरत है? आप जो हैं वो बनिए, दीपा बनिए आप। रही बात पढ़ने की, तो मैंने आपको बता दिया कि एक सनक है। दूसरा ये है जो आपने कहा कि इतनी प्रखरता से, इसमें कालिदास के एक टीकाकार थे मल्लिनाथ, उनका एक कथन मेरा मोटो है, न किंचित अमूलम लिख्यते, बिना आधार के बिना प्रमाण के ना मैं कुछ लिखता हूं ना बोलता हूं। और अगर कोई बात प्रमाण के साथ मेरे सामने रख दी जाए, बहुत विनीत भाव से स्वीकार कर लेता हूं। वो मित्र हमारी जो इसका प्रस्तुतिकरण कर रही थी या कोई भी, अभी मुझे संदर्भ दिखा दे, मैं तुरंत स्वीकार कर लूंगा कि श्लोक MAHABHARAT में कहाँ, किस पर्व के किस अध्याय में पाया जाता है। मैं भी स्वीकार कर लूंगा पब्लिकली। मैं इतनी प्रखरता से इसलिए बात करता हूं क्योंकि जो कहता हूं वो सोच समझ कर, विचार करके और तात्कालिक इच्छाओं और मायाओं से मुक्त होकर। मैंने ऐसे हिसाब से कहा, इसमें पाठकों का कोई अपमान अभिप्रेत नहीं है, लेकिन मेरी किताब चार लोगों को ना पसंद आए, दस लोगों को ना पसंद आए, बीस को पसंद आए, ठीक है, अच्छा लगेगा, मुझे भी अच्छा लगेगा, रॉयल्टी ज़्यादा आएगी, मेरे प्रकाशक को भी अच्छा लगेगा, लेकिन इस आधार पर मैं अपनी किताब तय नहीं कर सकता कि आजकल ये मार्केट ट्रेंड है तो ऐसा लिख दूँ, ये मैं नहीं कर सकता। मतलब वो भीम की गदा और हनुमान की गदा और फलाने का तीर और तरकस और वह अर्जुन के बाणों में एटम बम, ये सब मेरे बूते का रोग नहीं है। इसलिए मैं कह रहा हूँ आपसे कि मेरे जैसा बनने के फेर में मत पड़िए, अपने पोटेंशियल को रियलाइज कीजिए। केवल यह है कि पढ़िए, पढ़े हुए पर मनन कीजिए और उसके बाद ही पब्लिकली या कहीं भी कुछ कहिए, दैट्स ऑल. एक जो हम लोगों के साथ सबके साथ समस्या होती है, जो मेरे साथ भी है, जिसको नियंत्रित करने की कोशिश बहुत करता हूँ लेकिन पता नहीं कितनी कामयाबी होती है। हम सब दुनिया में बहुत सी चीज़ों को प्यार करते हैं, एक चीज़ को हम बहुत प्यार करते हैं और वो है अपना आप। उसे बदलने को तैयार नहीं होते। मैंने गला सुबह खराब हो गया, मैं परेशान था कि कैसे घंटे डेढ़ घंटे बोलना है, तो मैंने दिनेश से कहा कि आज सिगरेट बिल्कुल नहीं पीऊंगा। तो इतना तो मैंने निभाया कि अब तक मैं दस पी गया होता, केवल तीन पिए, लेकिन बिल्कुल नहीं पीऊंगा ये नहीं निभा पाया। <laughs> तो अपने आप से बहुत प्यार करते हैं हम, अपने वर्तमान से। इसको बदलिए ताकि आपका संभाव्य जो आपकी पोटेंशियल है वो सामने खुल के आ सके। चुनौती ये है हम सबकी।
नमस्कार। मैं एक बार कुरुक्षेत्र गया था और कुरुक्षेत्र में जब गए तो एक जगह है जहाँ पे कल्प वृक्ष जो है, जहाँ पर ये कहते हैं कि कृष्ण ने अर्जुन को यहाँ पर ज्ञान दिया था। तो मेरी जिज्ञासा ये हुई वहाँ कि ये कैसे पता कि ये वही जगह है। तो वहाँ कुछ वो थे और लोग जो उस जगह पे भी थे, हम उपस्थित थे। तो उन्होंने ये कहा कि ये शंकराचार्य ने अपने दिव्य ज्ञान से जगह को स्थापित किया है कि ये कुरुक्षेत्र यहीं हुआ था, यहीं पे कृष्ण ने अर्जुन को ज्ञान दिया था। तो इसके बारे में ये कुछ सत्यता है या सिर्फ ये?
देखिए, MAHABHARAT का युद्ध कुरुक्षेत्र में हुआ था, ये तो स्पष्ट ही है। गीता का पहला ही श्लोक है, धर्म क्षेत्र कुरुक्षेत्रे माम का पांडवाश्च, वो तो कुरुक्षेत्र है। अब वो प्रिसाइज लोकेशन के जहाँ कृष्ण जी का रथ खड़ा हुआ था, मेरी जानकारी में नहीं है कि शंकराचार्य ने उसका कोई संकेत किया हो। मेरे ज्ञान की सीमाएँ हैं, लेकिन थोड़ा बहुत शंकराचार्य को मैंने पढ़ा है। भाष्यों के अलावा सौंदर्य लहरी भी पढ़ी है, अन्य पुस्तकें भी पढ़ी हैं। मुझे तो ऐसा कहीं कोई संकेत नहीं मिला कि शंकराचार्य जी ने कहा हो कि दिस प्रिसाइज लोकेशन यहाँ वो रथ खड़ा हुआ था। मेरी जानकारी में नहीं है। लेकिन शंकराचार्य एक पदवी भी है। आदि शंकराचार्य अपनी जगह हैं, उसके बाद चार शंकराचार्य हैं और वो कई सालों से चले आ रहे हैं। इनमें से किसी ने तय किया हो तो मैं कह नहीं सकता। लेकिन आदि शंकराचार्य का जहाँ तक सवाल है, मेरी जानकारी में आदि शंकराचार्य ने उस प्रिसाइज लोकेशन का कोई संकेत नहीं किया है।
सर, मैं आपसे ये प्रश्न पूछना चाहती हूँ कि जैसे भी हम MAHABHARAT के बारे में कई जो, जो भी कुछ हमने पढ़ा है, जैसे दिनकर की रश्मि रथी हो या शिवाजी सावंत की मृत्युंजय या जितने भी MAHABHARAT टीवी पे आए हैं, तो उसमें अधिकतर हमने देखा है कि कर्ण को बहुत ही ज़्यादा ग्लोरीफाई करा गया है और उसके आगे जो है बाकी पांडव और बाकी और जो शूरवीर हैं वो बहुत ही गौण से मालूम होते हैं। तो इस बारे में आपका क्या कहना है?
कर्ण MAHABHARAT के सबसे फैसिनेटिंग कैरेक्टर्स में से एक है। एक स्तर पर कर्ण भयानक सफरर है, क्योंकि उसको द्रौपदी के स्वयंवर से इसलिए हकाल दिया जाता है कि वो क्षत्रिय नहीं है। राजकुमारों की होने वाली प्रतियोगिता में वो इसलिए हिस्सा नहीं ले सकता कि वो क्षत्रिय नहीं है। भीष्म और द्रोण उसके सेनापतित्व में लड़ने से इनकार कर देते हैं। उसकी अपनी माँ उसको रिकॉग्नाइज नहीं करती सारे जीवन। तरह तरह के अपमान कर्ण को सहने पड़ते हैं। इसके बावजूद कर्ण, जैसा मैंने आपसे कहा कि बहुत ही लॉयल फ्रेंड है, और उसी के साथ द्रौपदी को अपमानित करने के प्रसंग में सबसे कठोर शब्द भी कर्ण ही बोलते हैं। उतने कठोर शब्द दुर्योधन तक के नहीं। इसीलिए मैंने आपसे कहा मित्र कि MAHABHARAT के किसी चरित्र को, किसी पात्र को आप ब्लैक एंड व्हाइट नहीं कर सकते। Every character there has a lot of grey, lot of grey.